अगर आप नॉर्थ से होंगे तो कभी ना कभी आपने घुगनी सेव खाया ही होगा। मैं धनबाद से हूँ, वहाँ पर एक जगह है काको, वहाँ की घुगनी सेव काफ़ी सालों से बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। आज मैं सेम उसी स्टाइल में घुगनी सेव की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि बहुत ही अच्छी लगती है खाने, मतलब बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट होती है। और ये जो घुगनी है ना काफ़ी ज़्यादा लटपटी होती है, मतलब बिल्कुल ऐसा नहीं होता है कि पानी अलग है, ग्रेवी अलग है, घुगनी अलग है, बिल्कुल सब कुछ कंबाइंड रहता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर घुगनी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर काले चने लिए हैं भीगे हुए, जो कि मैंने रात भर भिगो के रखे थे, और थ्री बाय फोर कप के करीब ये चने थे। हल्दी नमक ऐड करेंगे और दो कप के करीब इसमें पानी ऐड कर देंगे। कुकर का ढक्कन लगाएंगे और मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच विसल आने तक के लिए यहाँ पर चनों को पका लेंगे। कभी-कभी छः विसल भी लग जाते हैं। और इधर मैंने लिया है प्याज, दो मीडियम साइज़ के प्याज है जिसे कि मैंने बारीक बारीक चॉप किया है। और साथ ही मैंने यहाँ पर दो टमाटर लिए हैं, इसे भी हम क्या करेंगे, बारीक बारीक चॉप करेंगे। आप चाहें तो टमाटर को यहाँ पर मिक्सर में भी चला सकते हैं, लेकिन इसी तरीके से बारीक बारीक चॉप कीजिएगा, इससे टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है घुगनी का। अब लगाते हैं घुगनी में तड़का। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो टेबल स्पून के करीब सरसों का तेल। इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच जीरा, दो तीन सूखी लाल मिर्च, हाफ टी स्पून के करीब इसमें हींग ऐड करेंगे, एक तेज़पत्ता ऐड करेंगे। और अब इसमें ऐड कर देंगे प्याज, जिसे कि हमने बारीक बारीक चॉप करके रखा था। आप चाहें तो प्याज को लंबे लंबे लच्छों में भी बना मतलब काट सकते हैं। प्याज को यहाँ पर हम थोड़ी देर के लिए भूनेंगे। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो कि है बेसन। एक चम्मच ही मैं यहाँ पर बेसन ऐड कर रही हूँ, मतलब आप इसे वन टीस्पून बेसन बोल सकते हैं। फ्लेम को यहाँ पर लो पे रखेंगे और बेसन और प्याज को अच्छे से भूनेंगे। बेसन ऐड करने से क्या होता है ना, चनों में एक अच्छी सी बाइंडिंग आती है, वो अलग-अलग नहीं होते हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे टमाटर, साथ ही मसाले जिसमें धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, साथ ही कश्मीरी लाल मिर्च, अदरक और लहसुन कूटा हुआ, हरी मिर्ची कूटी हुई, और सारी चीज़ों को अब हम यहाँ पर वापस से भुनेंगे। अब जो भी मेहनत है ना यहाँ पर मसाले को, प्याज टमाटर को भुनने में है, इसे आपको बहुत ही अच्छे से भूनना है। तो मैं यहाँ पर करछी ले रही हूँ, उससे मैं दबाते हुए अच्छे से भूनूंगी ताकि यहाँ पर टमाटर, प्याज जो सारी चीज़ें हैं ना अच्छे से कंबाइंड हो जाएगी और ये आराम से अच्छे से भुनेगी। तो इसे तब तक के लिए भूनना है ना जब तक कि यहाँ पर मसाले में एक अच्छी सी शाइनिंग ना आ जाए। और यहाँ पर चलिए अब चने को चेक कर लेते हैं। तो अभी इसमें काफ़ी सारा पानी है, पानी को हम धीरे-धीरे यूज़ करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो चने हैं ना वो अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, बिल्कुल इसी तरीके से चने चाहिए। अब ये जो चनों का पानी है ना उसे हम थोड़ा-थोड़ा सा ग्रेवी में ऐड करेंगे और भूनते जाएंगे।
इससे ग्रेवी का जो टेक्सचर है ना बहुत ही अच्छा आता है। इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा करके एक दो चम्मच करके आप पानी ऐड करें और इसे भूनते जाएं, भूनते जाएं। एक ही बार में सारा पानी नहीं ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। जनरली आपने देखा होगा जब भी हम घर में घुगनी बनाते हैं इस तरीके से तो चने अलग हो जाते हैं और उसकी ग्रेवी अलग हो जाती है। तो उसके लिए हमें क्या करना है ना, चनों को थोड़ा सा मिक्सर में पीसना है, जो जो कि हमने बॉयल करके रखा था। थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे। इससे क्या होगा ना, जब हम घुगनी बनाएंगे ना तो चने और उसकी जो ग्रेवी है एकदम कंबाइंड रहेगी, लटपटी सी बन करके तैयार होगी, अलग अलग नहीं होगी। तो ये काफ़ी अच्छी टिप्स है, बिल्कुल इसी तरीके से बना करके देखिएगा, घुगनी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बन करके तैयार होगी। अब ये जो चने हमने पीस के रखे थे ना, वो ग्रेवी में ऐड करेंगे और वापस से यहाँ पर इसे भूनेंगे। और ये इसी तरीके से धीरे धीरे भूनते भूनते वापस से यहाँ पर मसालों में से तेल छूटने लगेगा। जो मार्केट में बनाते हैं उसमें काफ़ी क्वांटिटी में तेल वगैरह डली होती है, लेकिन अगर आप घर में बनाएंगे तो कम तेल में भी बहुत ही स्वादिष्ट घुगनी बन करके तैयार होगी। लेकिन ध्यान आपको यही रखना है ना कि मसालों को अच्छे से भुनना है, भुनना यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, तभी वो स्वाद आ पाता है। और अब अभी यहाँ पर मसाले अच्छे से भुन गए हैं, कढ़ाई को भी छोड़ रहे हैं, तो इसमें हम क्या करेंगे, उबले हुए चने ऐड कर देंगे और वापस इसे मिक्स करते हुए भुनेंगे। आपने देखा इसमें बहुत ही बेसिक मसाला मैंने ऐड किया, कुछ भी अलग एक्स्ट्रा मसाला आप नहीं ऐड करें। इसी तरीके से बनाए घुगनी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बन करके तैयार होगी, लेकिन यहाँ पर इसे भुनना बहुत ही ज़रूरी है। अब जो चनों का पानी था ना बचा हुआ, वो इसमें ऐड कर देंगे। अगर आपको यहाँ पर और पानी डालने की ज़रूरत पड़े तो आप यहाँ पर प्लेन पानी डाल सकते हैं, लेकिन गर्म करके डालिएगा तो ज़्यादा अच्छा होगा। और अभी मुझे यहाँ पर घुगनी ना थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है तो मैं इसमें थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि हमें यहाँ पर इसे ढक कर के पकाना है तो और भी ज़्यादा पानी सूख जाएगा और घुगनी गाढ़ी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा भी पानी मत ऐड कीजिएगा अगर आपको सेव के साथ खाना है। वैसे आप इसे पूड़ी पराठे किसी के साथ भी खा सकते हैं। अब यहाँ पर मैं बना रही हूँ सेव, तो यहाँ पर मैं बेसन ले रही हूँ। जब भी आप सेव बनाएं तो अच्छी क्वालिटी का बेसन लीजिएगा। मैं यहाँ पर घर का पिसा हुआ बेसन ले रही हूँ, दो कप के करीब। इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी अजवाइन। और आप चाहें तो इसमें हींग ऐड कर सकते हैं, काली मिर्च का पाउडर ऐड कर सकते हैं, लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर बिल्कुल इसे सिंपल रख रही हूँ, एकदम प्लेन सेव बना रही हूँ। अब इसमें ऐड कर रही हूँ दो टेबल स्पून तेल और साथ ही पानी। पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड कीजिएगा। और यहाँ पर जो इसका जो घोल है ना बेसन वाला, वो आपको सॉफ्ट लगा करके तैयार करना है, एकदम टाइट हार्ड बेसन नहीं लगाना है, नहीं तो सेव आप बना नहीं पाएंगे। तो एकदम सॉफ्ट अच्छे से आराम से लगाना है।
बेसन काफ़ी ज़्यादा स्टिकी होती है तो घोल लगाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, लेकिन फिर भी आराम से हो जाता है। ऊपर में थोड़ा सा आप यहाँ पर पानी लगा करके छोड़ दें। और अब यहाँ पर घुगनी को पकते हुए 10 से 12 मिनट हो गए हैं। ऊपर में थोड़ा थोड़ा तेल भी आ गया है। लास्ट में इसमें ऐड कर देंगे गरम मसाला और बारीक कटा हरा धनिया। और ये जो हमारी घुगनी है ना, बन कर के बिल्कुल तैयार हो गई है। वैसे आप इसे पूड़ी, पराठे, रोटी, राइस किसी के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन सेव के साथ ज़्यादा अच्छा लगता है। वैसे हमारे तरफ इसे भुना हुआ चूड़ा के साथ भी खाते हैं, जैसे कि पोहा बोलते हैं, फ्राई करके, और साथ ही मूढ़ी के साथ भी खाते हैं। पफ्ड राइस होता है ना, उसके साथ भी खाते हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और हमारा तो ये फेवरेट ब्रेकफास्ट है। तो आप भी एक बार ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही आपको पसंद आएगा। अब चलिए बनाते हैं सेव। तो मैंने यहाँ पर सेव मेकर में थोड़ा सा ऑयल वगैरह लगा दिया, एकदम बारीक वाली सेव बना रही हूँ मैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो बेसन का घोल है वो मैंने एकदम सॉफ्ट लगा करके तैयार किया है। जैसे कि हम पकौड़े वगैरह बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही बेसन लगाइएगा और थोड़ी देर के लिए इसे फेंट लीजिएगा, मतलब अच्छे से हाथ से मिक्स करते हुए लगाइएगा। इसमें सोडा वगैरह बिल्कुल भी कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और अब देखिए यहाँ पर जो सेव मेकर है ना, इससे आराम से सेव निकल रहा है। तो अब चलिए इसे फ्राई करते हैं। जब भी सेव बनाए ना, तेल अच्छा गर्म होना चाहिए और सेव डालते समय फ्लेम को लो कर दें, नहीं तो आपके हाथ में बहुत ज़्यादा स्टीम आएगी और आप डाल नहीं पाएंगे सेव। और जैसे ही सेव एक साइड सिक जाएगा, हम इसे पलट करके दूसरे साइड सेकेंगे। इसे बिल्कुल भी नहीं तोड़ें, नहीं तो निकालने में आपको परेशानी होगी। और इसे ना थोड़ी देर के लिए निकाल करके किसी और प्लेट में रख देंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो निकल जाए। और इसी तरीके से मैंने यहाँ पर ढेर सारे सेव बना करके तैयार कर लिए। दो कप बेसन से खूब सारे सेव बन करके तैयार हो जाते हैं। आराम से दो तीन वीक तक आप इसे खा सकते हैं, मतलब इससे भी ज़्यादा खा सकते हैं अगर चला तो। और अब देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी अच्छे सेव हमारे बन करके तैयार हो गए हैं। आप इस सेव को किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर करके रख दें, दो से तीन महीने तक आप इसे आराम से खा सकते हैं। और देखिए यहाँ पर जो सेव है बन गया है। अब चलिए लगाते हैं सेव घुगनी, जो कि जनरली दोने में सर्व किया जाता है। तो इसी तरीके से मैंने भी यहाँ पर दोने में सर्व किया है। और आप देख सकते हैं घुगनी का जो टेक्सचर है वो कितना बढ़िया आया है। ठंड वाले मौसम में इस तरीके से गर्मा गर्म घुगनी सेव आपको खा करके मज़ा आ जाएगा। घर में ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और किस किस ने खाई है कांको की घुगनी या सुनी है, मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर भी कीजिएगा। मिलते हो नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।